दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। इसके साथ ही वीडियो के अंत में आपसे एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, जिसमें से किसी एक को Bihari Media की ओर से एक लकी प्राइज जीतने का मौका मिलेगा। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे बड़ी खबर, बिहार में शादी समारोह में 250 और श्राद्ध में 50 लोग होंगे शामिल। सीएम नीतीश ने टीकाकरण व कोरोना जांच बढ़ाने का दिए निर्देश। जी हां, बिहार के लगातार बढ़ रहे कोरोना संक्रमण को देखते हुए राज्य सरकार ने शादी समारोह और श्राद्ध में लोगों के शामिल होने की संख्या तय कर दी है। अब शादी समारोह में 250 और श्राद्ध में 50 लोग शामिल होंगे। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने मंगलवार को कहा कि जब अधिक से अधिक लोगों को कोरोना का टीका लग जाएगा तो इस बीमारी का असर काफ़ी हद तक कम हो जाएगा, इसका हम लोगों को विश्वास है। टीकाकरण और कोरोना जांच दोनों को और अधिक बढ़ाने का निर्देश उन्होंने पदाधिकारियों को दिया। मुख्यमंत्री ने मंगलवार को कोरोना पर समीक्षा बैठक की और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सभी जिलों के डीएम एसपी से भी बात की। इकतीस मई तक हेल्थ वर्करों की छुट्टी कैंसिल, अवकाश पर गए स्वास्थ्य कर्मियों को वापस बुलाने का आदेश। जी हां, कोरोना के बढ़ते मामले को लेकर बिहार सरकार ने स्वास्थ्य कर्मियों का अवकाश इकतीस मई तक के लिए कैंसिल कर दिया है। बिहार सरकार के स्वास्थ्य विभाग के विशेष कार्य पदाधिकारी एस एस ए पांडे ने मंगलवार को जारी आदेश के तत्काल प्रभाव से लागू करने को कहा है। इसमें स्वास्थ्य विभाग के हर वर्ग के लोगों को छुट्टी रद्द करने को कहा गया है। आदेश में अध्ययन और मातृत्व अवकाश को वरीयता दी गई है। बाकी के सभी तरह के अवकाश को कैंसिल करते हुए छुट्टी पर गए कर्मियों को तत्काल प्रभाव से काम पर लौटने का आदेश दिया गया है। बड़ी खबर, बिहार के हर ब्लॉक में बनेंगे क्वारंटाइन सेंटर, सीएम का आदेश। सभी फ्रंटलाइन हेल्थ वर्कर और उनके संपर्क में रहने वालों का होगा कोविड टेस्ट। जी हां, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि देश के अन्य राज्यों में कोरोना संक्रमण के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। उन राज्यों से बिहार के लोगों के वापस आने की संभावना है। इसको ध्यान में रखते हुए उन्होंने अधिकारियों को प्रखंड स्तर पर क्वारंटाइन सेंटर की व्यवस्था तैयार रखने का आदेश दिया है। बिहार में कोरोना के बढ़ते मामले को देखते हुए मुख्यमंत्री ने मंगलवार को समीक्षा बैठक की। इसमें सभी जिलों के डीएम, एसपी और सिविल सर्जनों ने भाग लिया। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए हुई इस बैठक में स्वास्थ्य विभाग, आपदा विभाग सहित संबंधित विभागों के अधिकारियों भी शामिल हुए। आपको बता दें कि लगभग तीन घंटे तक चली इस बैठक में मुख्यमंत्री ने सभी डीएम, एसपी और सिविल सर्जन को कई निर्देश दिए हैं। संवाद में आयोजित इस बैठक में सीएम ने निर्देश दिया कि सभी फ्रंट लाइन वर्कर और हेल्थ केयर वर्कर की कोरोना जांच कराएं, उनके संपर्क में आने वाले परिजनों की भी जांच करवाएं। अभी पटना, जहानाबाद, गया, भागलपुर, मुजफ्फरपुर, समस्तीपुर, सिवान और सारण जिले में सबसे ज़्यादा एक्टिव केस है।
दूसरी तरफ पटना में कोरोना का कहर, एक हजार अस्सी नए मरीज मिले, दो की हुई मौत। जी हाँ, पटना में कोरोना के नए मरीजों के मिलने का सिलसिला लगातार जारी है। पिछले 24 घंटे में राज्य में कुल एक हजार अस्सी नए केस सामने आए हैं, जबकि दो लोगों की मौत इलाज के दौरान हो गई है। मंगलवार को नए केस आने के बाद राज्य में अब संक्रमित की संख्या बढ़कर छप्पन हजार छियासी तक पहुंच गई है, जबकि एक्टिव मरीजों की संख्या बाईस सौ तिरासी तक पहुंच गई है। पटना में 9 नवंबर के बाद सबसे ज्यादा केस कल मंगलवार को मिले हैं। बड़ी खबर, राज्य में प्राइवेट स्कूल और कोचिंग बंद करने का विरोध तेज, टीचर्स बोले कोरोना काल में चुनाव हो सकते हैं, विधानसभा का सत्र चल सकता है तो स्कूल बंद क्यों। बिहार में कोरोना संक्रमित की संख्या लगातार बढ़ रही है। इस महामारी के कारण मौत के मामले भी बढ़ रहे हैं। पिछले एक हफ्ते में पटना में 14 साल से कम उम्र के 80 से ज़्यादा बच्चे कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। इसे देखते हुए राज्य सरकार ने सभी स्कूल और कोचिंग संस्थानों को 11 अप्रैल तक बंद करने का आदेश जारी किया है। इस आदेश का बिहार के विभिन्न हिस्सों में विरोध शुरू हो गया है। मंगलवार को निजी विद्यालय और कोचिंग के शिक्षकों ने पटना सिटी के भगत सिंह चौक पर एकत्रित होकर सरकार के इस फैसले के खिलाफ शांतिपूर्ण प्रदर्शन किया। कहा कि कोरोना काल में चुनाव हो सकते हैं, विधानसभा का सत्र चल सकता है तो स्कूल क्यों नहीं खुल सकते हैं। हालांकि उन्होंने बिहार में कोरोना के बढ़ रहे मामले और मौत के संबंध में कुछ नहीं कहा। तो वहीं private school and children welfare association के अध्यक्ष समायाल अहमद ने कहा कि राज्य के 38 जिलों में हमारे एसोसिएशन ने वहां के जिलाधिकारी के माध्यम से मुख्यमंत्री से अपील की है कि 12 तारीख से सभी स्कूल खोले जाए। दूसरी तरफ अभिभावकों का कहना है कि लॉकडाउन में कई पेरेंट्स की कमाई का जरिया छिन गया है, कई की नौकरी चली गई है। लाखों अभिभावक अब महंगी फीस देने की स्थिति में नहीं है। ऐसे में उनके पास अपने बच्चों को कम फीस वाले स्कूल में पढ़ाने के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं है। आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि 12 अप्रैल के बाद स्कूल, कोचिंग सेंटर और कॉलेज खुलने चाहिए या नहीं। अगली बड़ी खबर, लू को लेकर बिहार में हाई अलर्ट। दिन में छब्बीस सौ उनहत्तर अग्निकांडों में 32 लोगों की मौत, पाँच सौ चौरानवे बेजुबानों की भी गई जान। जी हाँ, बिहार में लू का खतरा है। इस खतरे से आग लगी की घटनाएं बढ़ गई है। मार्च में जहां 10 साल का रिकॉर्ड टूटा है, वहीं अप्रैल में भी बड़ा खतरा मंडरा रहा है। लू के कारण हुए आग के तांडव में इंसान से लेकर बेजुबानों की भी जान गई है। साल 2021 में महज तीन महीने के अंदर छब्बीस सौ उनहत्तर आग लगी की घटना हुई है, जिसमें 32 लोगों ने जान गंवाई है। इस घटना में पाँच सौ चौरानवे बेजुबानों की भी जान गई है। लू के खतरे को देखते हुए अग्निशमन विभाग ने सुरक्षा का रोड मैप तैयार किया है। वहीं पटना मेट्रोलॉजिकल सेंटर ने बताया कि मार्च में 10 साल का रिकॉर्ड टूट गया है। वहीं अब अप्रैल में बिहार के सभी जिलों में लू को लेकर अलर्ट जारी किया है। इसके साथ ही उन्होंने बताया कि तापमान में लगातार वृद्धि हो रही है, आगे भी लू का बड़ा खतरा है।
नीतीश सरकार का गेस्ट टीचरों को तोहफा, प्रति कक्षा अब मिलेंगे पंद्रह सौ रुपये। जी हाँ, बिहार के सभी विश्वविद्यालय और कॉलेज में अतिथि तथा अंशकालिक शिक्षकों को प्रति कक्षा पंद्रह सौ रुपये मिलेंगे। एक महीने में अधिकतम पचास हजार तक इन्हें भुगतान किया जा सकेगा। राज्य कैबिनेट की बैठक में इनका मानदेय बढ़ाने की स्वीकृति दे दी गई है। अब तक इन शिक्षकों को प्रति कक्षा एक हजार और महीने में अधिकतम पच्चीस हजार मिलते थे। विश्वविद्यालय में कुलपति की अध्यक्षता में गठित कमेटी ग्यारह महीने के लिए इनका चयन करती है। कार्य संतोषप्रद रहा तो फिर ग्यारह महीने के लिए इनकी सेवा अवधि बढ़ाई जाएगी। एक अन्य फैसले में निदेशक अभियोजन के पद पर नियुक्ति की पात्रता में संशोधन की स्वीकृति दी गई है। बिहार में नहीं लगेगा लॉकडाउन, सीएम नीतीश की बैठक के बाद स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे का बड़ा बयान। जी हां, कल यानी मंगलवार को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे और विभाग के आलाधिकारियों के साथ बैठक की। सीएम की मीटिंग के बाद हेल्थ मिनिस्टर मंगल पांडे कहा कि बिहार सरकार की ओर से तमाम उपाय किए जा रहे हैं और लोगों से भी एहतियात बरतने की बार बार अपील की जा रही है। फिलहाल बिहार में लॉकडाउन नहीं लगाया जाएगा। कोरोना की दूसरी लहर की तेज वापसी के बीच बिहार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने कहा कि प्रदेश में स्थिति वैसी नहीं है कि लॉकडाउन पर विचार किया जाए। बिहार का पहला और देश का दसवां मंदिर जहां के प्रसाद नैवेद्यम को F S S A I शुद्ध और हाइजेनिक। जी हां, पटना के महावीर हनुमान को लगने वाला भोग नैवेद्यम पूरी तरह से शुद्ध है। इसकी शुद्धता की guarantee F S S A I यानी कि खाद्य सुरक्षा एवं मानक प्राधिकरण ने ली है। महावीर मंदिर देश का दसवां ऐसा मंदिर बना है जहां भगवान को भोग लगाए जाने वाले प्रसाद को एफ एस एस ए आई ने प्रमाण पत्र जारी किया है। आपको बता दें कि food safety and standards authority of India यानी कि F S S A I के सी ई ओ ने प्रमाण पत्र जारी करते हुए कहा कि महावीर मंदिर में भगवान को लगाए जाने वाला भोग पूरी तरह से शुद्ध और हाइजेनिक है। अगली बड़ी खबर, कोरोना के कारण बिहार में अप्रैल में होने वाले एक दर्जन से अधिक महोत्सव स्थगित, अमृत महोत्सव भी। जी हाँ, राज्य भर में कोरोना गाइडलाइन के कारण अप्रैल में होने वाले एक दर्जन से अधिक महोत्सव नहीं हो सकेंगे। इस संबंध में पर्यटन मंत्री नारायण प्रसाद ने गाइडलाइन जारी की है। उन्होंने कहा कि अप्रैल में होने वाले सरकारी स्तर पर वैशाली, पटना साहिब, थावे समेत किसी भी महोत्सव का आयोजन नहीं होगा। साथ ही मई में होने वाले आयोजन पर दोबारा से बैठक कर निर्णय लिया जाएगा। मंत्री ने कहा कि अप्रैल में वैसाखी के मौके पर पटना साहिब महोत्सव, महावीर जयंती पर वैशाली में वैशाली महोत्सव, नालंदा में कुंडलपुर महोत्सव व जमुई में लचवार महोत्सव का आयोजन होना था, जिसे स्थगित कर दिया गया है। इसके अलावा पर्यटन मंत्री नारायण प्रसाद ने कहा कि 10 अप्रैल को बेतिया में होने वाले अमृत महोत्सव को भी स्थगित कर दिया गया है।
मैट्रिक के टॉपर्स को इस बार बिहार बोर्ड से क्या क्या मिलेगा पुरस्कार, आइए जानते हैं। बिहार बोर्ड मैट्रिक के टॉपर को बिहार विद्यालय परीक्षा समिति यानी बीएसईबी सम्मानित करेगा। टॉप टेन स्थान प्राप्त करने वाले परीक्षार्थियों में प्रथम स्थान प्राप्त करने वाले परीक्षार्थी को एक लाख रुपये, एक लैपटॉप एवं एक किंडल ई बुक रीडर, द्वितीय स्थान प्राप्त करने वाले परीक्षार्थी को पचहत्तर हजार रुपये, एक लैपटॉप एवं एक किंडल ई बुक रीडर और तृतीय स्थान प्राप्त करने वाले परीक्षार्थियों को पचास हजार रुपये, एक लैपटॉप एवं एक किंडल ई बुक रीडर दिया जाएगा। इसके अलावा मैट्रिक में चतुर्थ से लेकर दसवें स्थान प्राप्त करने वाले परीक्षार्थियों को दस हजार रुपये एवं एक एक लैपटॉप प्रदान किया जाएगा। एक ही दिन आयोजित कार्यक्रम में बिहार बोर्ड इंटर और मैट्रिक के टॉपर को पुरस्कार दिया जाएगा। दूसरी ओर बिहार बोर्ड मैट्रिक रिजल्ट से असंतुष्ट छात्र भरे स्क्रूटनी का फॉर्म 11 से 17 अप्रैल तक का है मौका। जी हां, बिहार बोर्ड मैट्रिक के रिजल्ट से जो भी छात्र असंतुष्ट है वे 11 से 17 अप्रैल तक स्क्रूटनी के लिए ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। इस बार मैट्रिक में अठहत्तर दशमलव सत्रह फीसदी छात्रों को सफल घोषित किया गया है। हालांकि कुछ छात्र अपने बिहार बोर्ड मैट्रिक रिजल्ट से संतुष्ट नहीं है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के अध्यक्ष आनंद किशोर ने बताया कि मैट्रिक के रिजल्ट से जो भी छात्र असंतुष्ट है वे 11 अप्रैल से स्क्रूटनी के लिए Bihar board online dot Bihar dot government dot in पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। 11 अप्रैल तक स्क्रूटनी के लिए आवेदन का मौका दिया गया है। प्रति विषय सत्तर रुपये इसके लिए स्टूडेंट को देंगे। बिहार में बुझ गया एलजेपी का इकलौता चिराग, एकमात्र विधायक सीएम नीतीश की पार्टी जेडीयू में हुआ शामिल। जी हां, बिहार के सियासी गलियारे से मंगलवार को बड़ी खबर सामने आई है। बिहार में लोजपा के एकमात्र विधायक राजकुमार सिंह ने सीएम नीतीश कुमार की पार्टी जदयू की सदस्यता ग्रहण कर ली है। हालांकि इस बात का कयास बीते काफी दिन से था, जिस पर आधिकारिक मुहर अब जाकर लगी है। लोजपा के इकलौते विधायक का पार्टी से बगावत कर जदयू में शामिल होना चिराग पासवान के लिए किसी बड़े झटके से कम नहीं है। बड़ी खबर, कल सीएम नीतीश का कैबिनेट बैठक खत्म, आठ एजेंडों पर लगी मुहर। जी हां, कल मुख्य सचिवालय में चल रही नीतीश कैबिनेट की अहम बैठक खत्म हो गई है, जिसमें स्वास्थ्य विभाग के कबाड़ की गाड़ियों को बेचने के लिए e tender metal scrap trade corporation के गठन पर स्वीकृति मिली है। इसके साथ ही मुख्यमंत्री वृद्धजन आश्रय स्थल योजना की स्वीकृति दी गई है। प्रत्येक जिला मुख्यालय में वृद्धजनों के लिए 100 बेड, अनुमंडल में 50 बेड के उनहत्तर सौ पचास आवासन क्षमता वाले आश्रय स्थल की स्वीकृति दी गई है। इसके अलावा सामान्य प्रशासन विभाग में बत्तीस पदों के सृजन की स्वीकृति मिली है। बिहार तकनीकी सेवा आयोग में विधि पदाधिकारी का एक पद, बिहार तकनीकी सेवा आयोग में राज्य पत्र और राज्य पत्रित अट्ठाईस पद और बिहार सूचना आयोग में तीन वाहन चालक के पद की स्वीकृति दी गई है।
और अंत की बड़ी खबर, बिहार और गुजरात के बीच दो रूटों पर यात्रियों की सुविधा के लिए स्पेशल ट्रेन चलेगी। एक और जहां पटना और अहमदाबाद के बीच स्पेशल ट्रेन का परिचालन होगा, वहीं दूसरी ओर मुजफ्फरपुर से सूरत के बीच भी स्पेशल ट्रेन का परिचालन होगा। पूर्व मध्य रेल के सीपीआरओ राजेश कुमार की गुजरात के दो शहरों से लोगों को आने जाने के लिए स्पेशल ट्रेन की योजना है। आपको बता दें कि गाड़ी संख्या जीरो नौ चार दो एक अहमदाबाद पटना साप्ताहिक स्पेशल ट्रेन ग्यारह अप्रैल से प्रत्येक रविवार को अब तक अहमदाबाद से खुलेगी। यह ट्रेन दाहोद, रतलाम, उज्जैन, सागर, सतना, प्रयागराज, वाराणसी, डीडीयू, बक्सर व आरा के रास्ते पटना पहुंचेगी। वापसी में यह ट्रेन गाड़ी संख्या जीरो नौ चार दो दो पटना अहमदाबाद साप्ताहिक स्पेशल ट्रेन तेरह अप्रैल तक खुलेगी। यह ट्रेन पटना से प्रत्येक मंगलवार को अगले आदेश तक चलेगी। तो वहीं सूरत और मुजफ्फरपुर के बीच भी एक स्पेशल ट्रेन चलेगी। सोलह अप्रैल से प्रत्येक शुक्रवार को सूरत से, जबकि अठारह अप्रैल से प्रत्येक रविवार को अगले आदेश तक मुजफ्फरपुर से खुलेगी। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि हमारे देश की पहली महिला आईएएस कौन थी? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।